पडिवार घरी की सुईयों जैसा होना चाहिए, कोई छोटा हो, कोई बरा हो, कोई स्लो हो, कोई फास्ट हो, पर जब किसी के बारा बजाने हो, तो सब एक साथ हो, गुस्सा आए तो रुकना सीखें, और गलती हो जाए तो जुकना सीखें, हर वक्त जीतने का जजबा होना चाहिए, क्योंकि किस्मत बदले या ना बदले, पर वक्त जरूर बदलता है, अगर आपने ये निश्चित ना किया, कि आज के समय के साथ क्या करना है, तो यकीन मानिये, समय ये जरूर तै कर लेगा, कि आपका क्या करना है, नकारात्मक लोगों से हमेशा दूर रहना चाहिए क्योंकि उनके पास हर समाधान के लिए एक नई परेशानी रहती है हारना तब जरूरी हो जाता है जब लराई अपनों से हो और जीतना तब जरूरी हो जाता है जब लराई अपने आप से हो जीवन मिलना भाग्य की बात है, मृत्यों होना समय की बात है लेकिन मृत्यों के बाद भी लोगों के दिलों में जिवित रहना ये कर्मों की बात है दौलत सिर्फ रहन सहन का तरीका बदल सकती है बुद्धी, नियत और तकदीर नहीं खामोश होने में और खामोश रहने में फर्क होता है खामोश इसलिए होते हैं जब किसी की बात बुरी लगती है और खामोश इसलिए रहते हैं ताकि किसी को मेरी बात बुरी ना लगे बरपन वह गुन है जो पद से नहीं संसकारों से प्राप्त होता है जजबा रखो सच और जूट को परखने का क्योंकि कानों में जहर घूलना तो जमाने का काम है ज़्यादा जिम्मेदारी, ज़्यादा दर्द इंसान को खामोश रहना सिखा देती है इंसान जतना समज़दार होता जाता है उतना ही कम बोलता है और जो जितना ही कम बोलता है वो बातों को उतने ही अच्छे से समझ सकता है यह सोचने की बजाए कि आपका सफर कितना कठिन है यह सोचें कि अगर अच्छे से महनत की जाए तो आपकी कहानी कितनी शांदार होगी ऐसे ही शांदार वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बिल आइकन को जरूर दबा दें अगर आप यह वीडियो फेस्टूप पर देख रहे हैं तुम्हारे फेस्टूप पेज को लाइक करें और फॉलो करना ना भूलें आपको हमारे वीडियो कैसे लगते हैं आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं जल्द मिलते हैं आपसे एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए नमस्कार